Hello and great welcome. तो बेटे इस पर्टिकुलर सेशन में जैसे कि आप फ्लैश होते हुए देख रहे हैं अपनी स्क्रीन पर, हमारी जो चर्चा होगी वो कॉर्पोरेट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग CFRs के सब्जेक्ट से रिलेटेड होगी और ये बेसिकली सेशन उन बच्चों के लिए है जिनका कि अटेम्प्ट जून 24 या दिसंबर 24 में है। कॉर्पोरेट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग को देख करके मैंने अपने पूरे एक्सपीरियंस से देखा है कि बहुत से बच्चों को थोड़ा सा डर सा लगता है, इस सब्जेक्ट को वो परसीव करते हैं बहुत ही ज्यादा ड्रेडेड सब्जेक्ट के रूप में, और जो कि बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। बेसिकली हमें पता होना चाहिए कि इस सब्जेक्ट के पैरामीटर्स क्या हैं जिनको कि हमने कंप्लीटली पूरा करना है, किस तरीके से हमारी प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, किस तरीके से हमारी तैयारी होनी चाहिए, कौन से वो ऐसे एरियाज हैं इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट को लेकर के जिस पे कि हमने ज्यादा फोकस करना है, कौन से सिग्निफिकेंट टॉपिक्स हैं जिसको हमने ज्यादा स्ट्रेस में रखना है, फोकस में रखना है। तो इन तमाम चीजों को लेकर के मैंने कहा इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट से रिलेटेड जितने भी आपके नोशंस हैं, धारणाएं हैं और जितने भी आपकी क्वेरीज हैं, मन के अंदर जितने भी आपके सवालात हैं, उन तमाम चीजों का हम जवाब देने की कोशिश करेंगे। आइए चर्चा करते हैं फिर कॉर्पोरेट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग की। बेटे ध्यान ये रखना, जब किसी भी सब्जेक्ट की हम तैयारी करते हैं और खास तौर से जब हम प्रोफेशनल लेवल पे आ जाते हैं तो हमारे लिए ये निहायत जरूरी है, बहुत ही ज्यादा इस बात का हमें ध्यान रखना होगा कि पहले तो सब्जेक्ट का जो सिलेबस है उसके बारे में हमारी डीप इंसाइट होनी चाहिए, कंप्लीट हमें नॉलेज होनी चाहिए। अगेन मैंने अपने थ्री डेकेड्स के एक्सपीरियंस में देखा है, खासतौर से प्रोफेशनल लेवल के स्टूडेंट कई मरतबा इस छोटे सी बात का ध्यान नहीं रखते हैं और सडनली एग्जामिनेशन में उनको लगता है कि कोई क्वेश्चन ऐसा आ गया जिसके बारे में उनको पहले से इस बात का ध्यान नहीं था और उसका कारण यही था कि उन्होंने सब्जेक्ट को, सब्जेक्ट के सिलेबस को ध्यान से नहीं देखा था। सबसे पहला काम तो आपको यही करना है कि अपने सिलेबस को बहुत ध्यान में रखना है, प्रत्येक टॉपिक का आपने ख्याल करना है। नंबर वन, सब्जेक्ट को एक बार ध्यान से देखने के बाद, उसके सिलेबस को ध्यान से पढ़ने के बाद फिर आपको इस बात पे स्ट्रेस करना है कि उस पर्टिकुलर सिलेबस को हम एनालाइज कैसे करें। एनालाइज करने से मेरा मतलब यह है कि उस पर्टिकुलर सिलेबस में, यानी कि सीएफआर की अगर हम बात कर रहे हैं तो सीएफआर के इस पर्टिकुलर सिलेबस में कौन से वो टॉपिक है जो कंप्लीटली प्रैक्टिकल ओरिएंटेड है और कौन से वो टॉपिक है जो कंप्लीटली थ्योरेटिकल ओरिएंटेड है और कौन से वो टॉपिक है जिनका ताल्लुक जो है वो स्टैंडर्ड से है। इस तरह का सेग्रीगेशन करने का आर्ट और कला आप में आनी चाहिए। Is it clear to you और नॉट? उसके बाद जैसे कि फिर मैंने कहा एक बार जब आपने सब्जेक्ट को कम से कम ब्रॉडली इन तीन कैटेगरीज में बांट लिया है तो फिर उसके बाद आपको इस बात का ध्यान रखना होगा कि इसमें से सबसे सिग्निफिकेंट, सबसे फॉर्मेडेबल, सबसे पोटेंट और पेनिट्रेटिव टॉपिक्स कौन से हैं जिनको कि आपने ज्यादा गहराई से पढ़ना है। यह भी एक बहुत जरूरी है। जब हम कहते हैं कि हम एक बहुत ही प्रिसाइज स्ट्रेटेजी बना रहे हैं तो उस स्ट्रेटेजी बनाने का बेसिकली मतलब यही है कि सारी चीजों को देखने के बाद, एनालाइज करने के बाद हम इस मुकाम पे पहुंच जाए कि हमें ये पता लगे कि कौन से सिग्निफिकेंट टॉपिक है जिनका हमने ज्यादा ध्यान रखना है, थ्योरेटिकल टॉपिक को हमने किस तरीके से पढ़ना है। बिकॉज न्यू सिलेबस है और अभी तक इसके केवल दो ही पेपर हुए, एक जून 23 का और दिसंबर 23 का। तो उन दो पेपर के ट्रेंड्स को भी आपने ध्यान में रख करके ये देखने की कोशिश करनी है कि थ्योरेटिकल टॉपिक में से भी ऐसे कौन से टॉपिक है जिसमें से लेंदी क्वेश्चन आ रहे हैं या जिसमें से छोटे क्वेश्चन एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चंस आ रहे हैं। इस तरह से एनालाइज कर करके आपको आगे बढ़ना होगा। Is it clear to you और नॉट? उसके बाद जब आपने इस तरीके का एनालिसिस भी कर लिया कि कौन से सिग्निफिकेंट टॉपिक है जिनको आपने ज्यादा इंसाइटफुल और डीप स्टडी जिनकी आपने करनी है, और थ्योरेटिकल टॉपिक में भी ऐसे कौन से टॉपिक है जिनको कि आपने थोड़ा सा गहराई से पढ़ना है और कौन से ऐसे टॉपिक है जिसमें से एमसीक्यूज पूछे जा रहे हैं, फिर उसके बाद आपको आना होता है इंड एएस के पार्ट पे, क्योंकि अब आपके कोर्स का पार्ट इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है। अनफॉर्चुनेटली जो इंस्टीट्यूट ने इंड एएस का, इंड एएस के लिए जो पेजेस डिवोट करे हुए अपने मॉड्यूल में, आ, मुझे नहीं लगता कि सिर्फ उन पेजेस को पढ़ करके आप इंड एएस की पूरी तैयारी कर सकते हैं, खासतौर से जो हमने पिछले दो अटेम्प्ट के न्यू सिलेबस के पेपर्स को देखा, जून 23 के और दिसंबर 23 के। तो इंड एएस की बहुत फॉर्मेडेबल तैयारी करनी है। एक ऐसी अच्छी रेफरेंस बुक आपके पास होनी चाहिए जिसमें large number of case studies हो, या एक ऐसा मटेरियल आपके पास होना चाहिए जिसमें लार्ज केस स्टडीज हो, प्रत्येक पॉइंट के बारे में बड़े विस्तृत रूप से जिसमें चर्चा करी गई हो। जितनी ज्यादा केस स्टडीज आप करेंगे स्टैंडर्ड पे उतना कंट्रोल आपका आएगा। ये मेरा मतलब था एक अच्छी स्ट्रेटेजी से। एक अच्छी प्रिसाइसिव स्ट्रेटेजी बहुत अहम रोल प्ले करती है अपने मुकाम को हासिल करने के लिए। तो इन चीजों के बारे में मैंने कहा चर्चा होगी। अब मैं ज्यादा टाइम आपका वेस्ट नहीं करूंगा, करेक्ट। तो सबसे पहले तो आपका ये जो सिलेबस है, अपने सिलेबस को पहले ध्यान से देखें। जो इंस्टीट्यूट ने सिलेबस इश्यू करा हुआ है उसके मुताबिक उन्होंने तमाम पूरे सिलेबस को सिक्स सेगमेंट में बांटा हुआ है, जिसमें पहला सेक्शन है specific specific accounting standards. Specific का मतलब इंड एएस बहुत सारे हैं, लेकिन आपके कोर्स में स्पेसिफिकली पर्टिकुलरली ये स्टैंडर्ड है और इसको उन्होंने मार्क्स जो अलॉट करे हैं वो 25% मार्क्स अलॉट करे हुए हैं। इंड एएस के अंदर आपको ये इसमें पढ़ना है, एक तो Ind AS 8, Ind AS 12, Ind AS 16, फिर उसके बाद इंड एएस 116, उसके बाद effects of changes in foreign exchange rate, फिर उसके बाद बोरोइंग कॉस्ट है, इंपेयरमेंट ऑफ एसेट है, इंटेंजिबल एसेट है। अब उसके अंदर एक चैप्टर इन्होंने दिया हुआ है शेयर बेस्ड पेमेंट। हम बाद में देखेंगे कि शेयर बेस्ड पेमेंट बेसिकली आपका प्रैक्टिकल ओरिएंटेड चैप्टर है। हालांकि इसको इंड एएस की कैटेगरी के अंदर रखा हुआ है, लेकिन हम देखेंगे इसमें से बेसिकली आपको लॉन्ग क्वेश्चन, और पिछले दो अटेम्प्ट के पेपर्स को अगर हम देखें तो मैंने जैसा कि कहा, दोनों अटेम्प्ट में इसमें से रेगुलर बेस के साथ क्वेश्चन आए हैं। उसके अलावा आपका ऑपरेटिंग सेगमेंट है, इसकी तैयारी कैसे करेंगे उसकी चर्चा हम करेंगे। पहले अभी मैं सिर्फ और सिर्फ जो इंस्टीट्यूट ने सिलेबस दिया है उसकी एक हल्की सी रीडिंग ले रहा हूं, फिर फेयर वैल्यू मेजरमेंट और उसके बाद revenue from contracts with customer. तो मैंने कहा ये जो स्टैंडर्ड्स आपको दिए हुए, कुल मिलाकर के 12 Indian accounting standard Ind AS आपको पढ़ने होंगे, जिसमें कि एक स्टैंडर्ड है share based payment SBP Ind AS 102। इसकी चर्चा मैंने कहा स्पेसिफिकली मैं इसलिए करूंगा क्योंकि इसको हम प्रैक्टिकल चैप्टर के रूप में लेकर के चलेंगे, करेक्ट। उसके बाद सेक्शन बी के अंदर जो है तीन तीन चार चैप्टर है, बल्कि कहना चाहिए चार चैप्टर है, एक वैल्यूएशन ऑफ शेयर और वैल्यूएशन ऑफ गुडविल। लेकिन अगर हम पिछले दो न्यू सिलेबस के, मैंने कहा न्यू सिलेबस के अभी दो ही अटेम्प्ट हुए, जून 23 का और दिसंबर 23 का, अगर उन दोनों के ट्रेंड को हम देखें तो हमने ये देखा कि वैल्यूएशन ऑफ शेयर्स और वैल्यूएशन ऑफ गुडविल में से मिला करके कंबाइंड क्वेश्चन एग्जामिनेशन में पूछा जा रहा है, कंबाइंड क्वेश्चन पूछा जा रहा है, करेक्ट। हालांकि हमें वैल्यूएशन ऑफ शेयर और वैल्यूएशन ऑफ गुडविल करना पड़ेगा। उसके अलावा एक चैप्टर है फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स। अब ये फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट जो है अपने आप में कुछ मायने में अहम और इंपॉर्टेंट चैप्टर है, क्यों और किस लिए इसकी चर्चा मैं अभी आगे करूंगा। उसके अलावा NBFC, non banking financial companies, जिसके बारे में आपने सुना हुआ है, तो इस पर्टिकुलर सेक्शन के अंदर उन्होंने, आपने देखा 15% मार्क अलॉट करे हुए हैं और इसके अंदर बेसिकली चार चैप्टर्स हैं, valuation of share, valuation of goodwill, accounting of financial instruments और एनबीएफसीज, जिसको हम नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज बोलते हैं। फिर सेक्शन सी जो है, जिसको कि 20% मार्क अलॉट करे गए हैं और इसको हम बिजनेस कॉम्बिनेशन एंड रिस्ट्रक्चरिंग बोलते हैं, और वैसे आम बोलचाल की भाषा में हम इसको बिजनेस कॉम्बिनेशन बोलेंगे। इंड एएस 103 इस पे अप्लाई होता है। हालांकि बिजनेस कॉम्बिनेशन चैप्टर तो हमें करना है और नो डाउट हमें इंड एएस 103 के हिसाब से करना है। ये लॉन्ग फॉर्मेडेबल चैप्टर है, लेंदी चैप्टर है, लेकिन एग्जामिनेशन के ट्रेंड को हम देखें, इसमें से जनरली बहुत लेंदी क्वेश्चन नहीं आए हैं, बहुत लेंदी क्वेश्चन नहीं आए हैं। इसमें तो या तो वेरी शॉर्ट क्वेश्चन आए हैं और या फिर स्मॉल छोटे क्वेश्चन आए हैं। अभी तक इसमें से कोई लॉन्ग क्वेश्चन नहीं आया है। लेकिन मैं क्लियर कर दूं, पहले पूरी मेरी बात को सुने। इंड एएस 103 मैंने कहा बहुत लॉन्ग चैप्टर है और इसके अंदर बहुत कॉन्सेप्चुअल बेस्ड टॉपिक्स है जिसके बारे में हम चर्चा करेंगे। और नियरली हमने इसके 21 सेक्शंस बनाए हुए, जो हमारा अपना पर्सनल मॉड्यूल है उसमें 21 हमने सेक्शंस इसके बनाए हुए हैं। तो मैंने कहा इसमें कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन आपके आने के चांसेस हमेशा रहते हैं। पिछले दोनों ट्रेंड को अगर हम देखें तो उसमें भी कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन इसके आए हुए हैं। पहले तो नंबर वन, एक तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट पहलू है। नंबर टू, बहुत से बच्चे जब मैंने कहा सिलेबस को ध्यान से नहीं पढ़ते तो उनको थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। ध्यान ये रखना कि बिजनेस कॉम्बिनेशन के अंदर हमें ए एस फोर्टीन को भी पढ़ना है। हालांकि है तो ये इंड एएस 103, लेकिन हमें इसके बारे, हमें ए एस फोर्टीन के बारे में भी मालूम होना चाहिए, क्योंकि लास्ट में उसने लिखा है difference between Ind AS 103 and A S 14। अब आपको याद होगा ए एस फोर्टीन जो है, आप अमालगमेशन के नाम से एक चैप्टर इससे पहले के फेजेस में करते थे, अमालगमेशन ऑफ कंपनीज। अगर आपने नहीं भी करा है तो कोई चिंता की बात नहीं है, क्योंकि हम उसको जरूर करेंगे, अमालगमेशन ऑफ कंपनीज।
कहने का मतलब है कि कहने के लिए तो ये बिजनेस कॉम्बिनेशन का टॉपिक है, यानी कि इस पर्टिकुलर टॉपिक के अंदर हमने बिजनेस कॉम्बिनेशन भी पढ़ना है, अमालगमेशन भी पढ़ना है और इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन जैसा कि बात में लिखा हुआ है, इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन का टॉपिक भी हमने पढ़ना है। Is it clear to you internal reconstruction? अभी मैंने कहा जो सिलेबस हमें दिया हुआ है, अभी मैं सिर्फ उसकी जानकारी आपको दे रहा हूं। उसके अलावा फिर सेक्शन डी जो है, जिसको कि 20% मार्क्स अलॉट करे हुए हैं, इसको हम कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट बोलते हैं, जिसको कि तुम इससे पहले के लेवल पे अकाउंट्स ऑफ होल्डिंग कंपनी कहा करते थे। अकाउंट्स ऑफ होल्डिंग कंपनी हम ए एस 21 के हिसाब से बनाया करते थे और उसी का कॉरस्पॉन्डिंग जो इंड ए एस है वो है इंड ए एस 110, यानी कि कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जो हम करेंगे, C F S consolidated financial statement हम इंड ए एस 110 के हिसाब से करेंगे। लेकिन ध्यान ये रखना है, बहुत से बच्चे यहां पर भी निगलेक्ट कर जाते हैं। जब हमने ये स्टैंडर्ड को अच्छी तरह से समझना है, जब आप इसके बीच की रीडिंग्स को लेंगे तो आप देखेंगे बीच में कुछ बातें लिखी हुई है, जैसे investment in associates, joint venture, subsidiaries, जिसकी वजह से हमें यह समझ में आना चाहिए हमने सिर्फ इंड ए एस 110 ही नहीं करना है इस चैप्टर को समझने के लिए, इस चैप्टर को कंप्लीट कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से कवर करने के लिए हमें इंड ए एस 28 में इंड ए एस 28 की बात कर रहा हूं, इंड ए एस 28 और इंड ए एस 111 भी हमें पढ़ना चाहिए। और अभी जो रिसेंटली हेल्ड पेपर हुआ है, अभी जो दिसंबर 23 का पेपर हुआ है, उसमें इंड ए एस 111 से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछे गए थे। Is it clear to you? तो इसलिए आपको यह ध्यान रखना होगा। इसलिए मैंने कहा जब हम प्रोफेशनल लेवल पे आते हैं तो बहुत जरूरी है कि सिलेबस की अच्छी डीप थॉरो जानकारी हमें हो। अब होता क्या है, कई बच्चों ने सिर्फ अगर सिलेबस पढ़ा होगा, उनको लगा होगा हमें इंड ए एस 110 करना है और उन्होंने इंड ए एस 111 की तैयारी नहीं करी होगी, तो जाहिर है कि एग्जामिनेशन में जो क्वेश्चन आया होगा इंड ए एस 111 से रिलेटेड, उनको करने में फिर प्रॉब्लम आती है। Is it clear to you? तो ये भी एक बड़ा लॉन्ग फॉर्मेडेबल, दो चैप्टर आपके बहुत ही लॉन्ग हैं, फॉर्मेडेबल भी हैं, इंपॉर्टेंट भी आप मान करके चलें, और इसमें से लॉन्ग क्वेश्चन आने के चांसेस हमेशा रहते हैं। इस बारी भी जो इसमें से क्वेश्चन आया था लॉन्ग क्वेश्चन आया था और वो चेन होल्डिंग में से आया था, करेक्ट। उसके अलावा फिर हम सेक्शन ई पे आते हैं। सेक्शन ई जैसा कि आप देख ही रहे हो लिखा हुआ है recent development in financial reporting. और समय के साथ साथ रिपोर्टिंग और अकाउंटिंग जो है वो चेंज होती चली जा रही है। जब हम अपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट ड्रॉ करते हैं तो बेसिकली हमारा पर्पस क्या होता है, हम उसको रिपोर्ट करते हैं। रिपोर्ट किन को करते हैं? उन तमाम पार्टीज को जो भी हमारे कंसर्न में, हमारे ऑर्गेनाइजेशन में इंटरेस्ट रखती हैं, चाहे वो गवर्नमेंट हो, चाहे रेगुलेटरी बॉडीज हो, चाहे वो इन्वेस्टर्स हो, क्रेडिटर्स हो, डेटर्स हो, मैनेजमेंट हो। तो इन तमाम लोगों के इंटरेस्ट को सेटिस्फाई करने के लिए हमें फाइनेंशियल रिपोर्टिंग करनी पड़ती है। अब फाइनेंशियल रिपोर्टिंग में समय के साथ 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 चेंज आता चला गया है। अब एक जमाना था जब किसी कंपनी की परफॉर्मेंस को देखने के लिए मैं सिर्फ और सिर्फ उस कंपनी की एक ही बॉटम लाइन को देखता था। बॉटम लाइन का क्या मतलब है? ऑब्जेक्टिव।
जनरली जितने भी ऑर्गेनाइजेशंस होते थे वो सबसे मेन उनकी जो बॉटम लाइन होती थी, बॉटम लाइन का मतलब ऑब्जेक्टिव, मेन बॉटम लाइन वो होता था प्रॉफिट अर्निंग कैपेसिटी। और इन्वेस्टर्स भी जब किसी कंपनी में इन्वेस्ट करते थे तो उनकी भी बॉटम लाइन यही होती थी, ये देखने के लिए कि कौन सी कंपनी जो है बेहतर है हमारी इन्वेस्टमेंट के लिए, जहां से हमें ज्यादा रिटर्न मिले, वो कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी को देखा करते थे। एक जमाने में, आज से करीब अगर मैं कहूं 10-20 साल पहले, 10-20 साल तो नहीं कहना चाहिए, कम से कम आज से 10 साल पहले तक यही जो है एक ट्रेंड चला आ रहा था। अब समय के साथ साथ चीजें चेंज होती चली जा रही है। आपको मालूम है दुनिया भर में हजारों इश्यूज चल रहे हैं। उन इश्यूज में आजकल एक ग्लोबल, अभी ग्लोबल समिट हाल ही में हुई थी दोहा में, आपको याद होगा, ग्लोबल वार्मिंग है, इन्वायरमेंटल इश्यूज हैं, नेचुरल वेस्टेज की आजकल बहुत सारी बातें चल रही है। तो कहने का मतलब है इस प्लेनेट को सेव करने के लिए हम लोगों को कुछ सोचना पड़ रहा है। यही वजह है कि ऑफ लेट दुनिया भर के जितने भी रेगुलेटरी बॉडीज है उन्होंने कंपनीज को किसी तरीके से अब थोड़ा सा फोर्स कर दिया है कि आपकी जो बॉटम लाइन है प्रॉफिट अर्निंग, उसमें आप कुछ और भी ऑब्जेक्टिव ऐड करो, यानी कि सोसाइटी के लिए भी आप थोड़ा सा कुछ कंट्रीब्यूट करें, थोड़ा सा इस प्लेनेट के लिए भी कंट्रीब्यूट करें, इन्वायरमेंट के लिए भी कंट्रीब्यूट करें। बिकॉज समय के साथ साथ ये चीजें चेंज होती चली जा रही हैं, तो अब कंपनी का ऑब्जेक्टिव ऑफकोर्स प्रॉफिट कमाना तो है ही, उसके अलावा सोसाइटी के लिए किस तरह से वो कुछ कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं और एनवायरमेंट को सस्टेन करने के लिए क्या कुछ कर रहे हैं, किस तरीके से कार्बन इमिशन जो है उसको वो कम करने की कोशिश कर रहे हैं, किस तरह से वेस्टेज को कम करने की कोशिश कर रहे हैं, किस तरीके से पॉल्यूशन को कम करने की कोशिश कर रहे हैं, तो उनका कंट्रीब्यूशन क्या है। तो कंपनीज को आजकल अपनी फाइनेंशियल रिपोर्ट्स में, अगर आप बड़ी बड़ी कंपनीज के फाइनेंशियल स्टेटमेंट को, जैसे खास तौर से इंडिया में अगर इन्फोसिस है, टाटा है, अगर इनकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट अगर आपने कभी देखी है और नहीं देखी तो मैं जरूर चाहूंगा कि आप जरूर अब ये देखने देखना शुरू कर दें। आप प्रोफेशनल लेवल पे आ गए, आपका लेवल छोटा नहीं है। अब इस बात को पहले आप समझने की कोशिश करें। तो कहने का मतलब यह है, जब आप फाइनेंशियल स्टेटमेंट देखेंगे तो आप ये देखेंगे कि कंपनी अपनी जब फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना रही है, जो नॉर्मल जनरल फाइनेंशियल स्टेटमेंट होती है जिसमें पीएनएल के बारे में हम देते हैं, बैलेंस शीट के बारे में बताते हैं, अपनी कैश फ्लो स्टेटमेंट के बारे में बताते हैं, चेंजेस इन इक्विटी के बारे में बताते हैं। अब कंपनी अलग से कुछ रिपोर्ट दे रही है जिसको सस्टेनेबिलिटी रिपोर्ट है, ईएसजी रिपोर्ट है, जिसमें कि कंपनी बताती है कि हमारा सोसाइटी के लिए किस तरीके का कंट्रीब्यूशन है और एनवायरमेंट के लिए हमने क्या क्या कदम उठाए हुए हैं। तो पॉइंट क्या है कि आजकल इन्वेस्टर भी केवल और केवल ये नहीं देख रहे कि कौन सी कंपनी प्रॉफिट ज्यादा कमा रही है, अब वो ये देखने की कोशिश कर रहे हैं उस कंपनी को वो ज्यादा प्रेफर करते हैं जो इन सारी चीजों का ख्याल करती है, प्रॉफिट का भी, सोसाइटी का भी, एनवायरमेंट का भी। बिकॉज इस तरह के नोशंस चेंज हो गए, इसीलिए कुछ रिसेंट डेवलपमेंट्स भी फाइनेंशियल रिपोर्टिंग में हो गए हैं।
और उन रिसेंट डेवलपमेंट्स में एक हम कहते हैं four P bottom line reporting. Four P के बारे में मैंने अभी डायरेक्टली हल्का फुल्का तुम्हें बता दिया। तुम्हारे इंस्टीट्यूट ने इसमें केवल हाफ पेज डिवोट करा हुआ है, यानी कि बिल्कुल छोटा सा टॉपिक है और ये कंप्लीटली थ्योरेटिकल टॉपिक है, इसमें मुझे बताने की जरूरत नहीं है। सस्टेनेबिलिटी रिपोर्टिंग, वही सस्टेनेबिलिटी रिपोर्टिंग, सस्टेनेबिलिटी का मतलब होता है to continue for a long period of time, यानी कि हम इस, अब वैसे तो लिटरल इंग्लिश में ये मतलब है, लेकिन फाइनेंशियल रिपोर्टिंग में इसका मतलब हो गया कि किस तरीके से हम एनवायरनमेंट की सुरक्षा करें, सोसाइटी के लिए काम करें कि इस प्लेनेट को हम एक लंबे टाइम तक सस्टेन कर सकें, करेक्ट। उसके अलावा business responsibility and sustainability report company को आजकल बनानी पड़ती है। इंटीग्रेटेड रिपोर्टिंग एक नया कॉन्सेप्ट आ गया है, ये रिसेंट डेवलपमेंट्स हुए, हालाँकि बड़े छोटे छोटे चैप्टर है, हार्डली वन या टू पैराग्राफ्स, इससे ज्यादा के नहीं है, और इसमें से सिर्फ और सिर्फ एमसीक्यूज एग्जामिनेशंस में पूछे जा रहे हैं। इसमें आपको कोई बहुत ज्यादा डीपली, मैंने अभी कुछ देर पहले कहा था कि हमें ये एनालाइज करना आना चाहिए, तो हम देखेंगे। अभी ट्रेंड्स को भी हमने देखा, और ये जो छोटे छोटे थ्योरेटिकल चैप्टर्स हैं, एक तो कारण है इंस्टीट्यूट ने इनको जो इंक्लूड करा अपने सिलेबस में कि एज ए प्रोफेशनल स्टूडेंट आपको मालूम होना चाहिए कि रिसेंट डेवलपमेंट्स जो है वो फाइनेंशियल रिपोर्टिंग में क्या हो रही है। नंबर वन, थोड़ा बहुत आइडिया आपको उसके बारे में होना भी चाहिए। उसके अलावा corporate social responsibility reporting in India, अब इंडिया में किस तरह के नियम है कॉर्पोरेट सेक्टर के ऊपर, ये इसके अंदर आप पढ़ेंगे कि आजकल जो कंपनीज है, जैसे कि कुछ लम्हा मैंने पहले कहा कि उनके ऊपर कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी है, कॉर्पोरेट सेक्टर के ऊपर भी कुछ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, किस तरह की रिस्पॉन्सिबिलिटीज इंडिया में इस चैप्टर के बारे में पढ़ेंगे। अब लेकिन ये वाला जो चैप्टर है इसको आपने थोड़ा डीपली पढ़ना है, करेक्ट। जो बाकी थ्योरेटिकल चैप्टर है उसमें से तो एमसीक्यू पूछे जा रहे हैं, इसमें से भी एमसीक्यू पूछे जा रहे हैं, लेकिन still you have to pay little bit extra attention towards this particular chapter. उसके बाद environmental social governance ESG जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं, ये हार्डली वन, वन पेज भी छोड़ो, हाफ पेज मैंने कहा इंस्टीट्यूट ने दिया हुआ है। ऐसी ह्यूमन रिसोर्स रिपोर्टिंग के बारे में, ये सब सोशल इश्यूज से रिलेटेड रिपोर्टिंग्स हैं, करेक्ट, जो मुश्किल से मैंने कहा आधा पेज या एक पेज का चैप्टर होगा आपका। उसके अलावा इसके अंदर उन्होंने ये दो चीजें इंक्लूड करी हैं, value added statement and economic value added statement. मैं बताना ये चाहता हूँ कि ये थ्योरेटिकल चैप्टर यहाँ इसके अंदर दिया तो है, लेकिन ये बेसिकली प्रैक्टिकल चैप्टर्स हैं और ये बड़े अहम चैप्टर है। ये दिखने में बड़े सिंपल, बड़े भोले भाले चैप्टर लगते हैं, लेकिन आप दोनों अटेम्प्ट को देखेंगे तो आप देखेंगे कि इन दोनों में से, और खासतौर से रिसेंट अटेम्प्ट में वैल्यू एडेड का क्वेश्चन आया था, उससे पहले का जो अटेम्प्ट था जून 23 का न्यू सिलेबस का, उसमें इकोनॉमिक, उसमें जो है मार्केट वैल्यू एडेड का क्वेश्चन आ गया था। तो ये दोनों को भी हम प्रैक्टिकल पार्ट में इंक्लूड करेंगे। उसके अलावा रिपोर्टिंग थ्रू XBRL है, जिसको हम बोलते हैं extensible business reporting language, correct. और उसके अलावा एक है क्वार्टरली अर्निंग मैनेजमेंट।
यानी कि ये जो चैप्टर्स मैंने लिखे मोस्टली ये थ्योरेटिकल है, पर इसमें से value added, economic value added या मार्केट वैल्यू एडेड, ये तो हम प्रैक्टिकल में इंक्लूड करेंगे। बाकी ये क्वार्टरली और ये बाकी जितने भी मैंने टिक मार्क करे हुए हैं, करेक्ट, जो खास तौर से आपको अपनी लेफ्ट साइड पर नजर आ रहे हैं, तो ये आप प्योरली थ्योरेटिकल एंगल से पढ़ेंगे, लेकिन इसमें आपका ज्यादा टाइम डिवोट करने की आपको जरूरत नहीं है। आपने कर्सरी रीडिंग्स इनकी लेनी है। हालांकि हमने एक एक चीज बहुत ही तरीके से कवर करी हुई है और मैंने कहा इसमें आपके बेसिकली एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन आएंगे, करेक्ट। लेकिन मैंने ये भी कहा कि इन थ्योरेटिकल सॉर्ट ऑफ चैप्टर में कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को आपने थोड़ा सा ज्यादा अहमियत देनी है। उसके अलावा फिर एक सेक्शन एफ रखा है, government accounting. Government accounting in India ten percent का है और ये चैप्टर भी थ्योरेटिकल है। इसमें से भी एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन ही आए हैं, लेकिन उन एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन का आंसर देने के लिए इसको आपको थ्यो-, थोड़ा सा डीपली पढ़ना पड़ेगा। ये तो था जो इंस्टीट्यूट ने मैंने कहा सिलेबस इश्यू करा हुआ है। अब हमने सिलेबस की भरपूर डीप जानकारी ले ली है, एटलीस्ट हम वाकिफ है इस चीज से कि जो सिलेबस है उसमें टॉपिक क्या क्या है। फिर मैंने कहा उसके बाद हमें क्या करना होता है, हम इसको एनालाइज करते हैं। इनमें से जो कि मैंने अभी अपने डिस्कशन में आपको बताया, इसमें से कौन से प्रैक्टिकल हैं, कौन से थ्योरेटिकल हैं, करेक्ट। आइए जी, सबसे पहले तो अब ये जो है सेक्शन वन, यहां पर ये थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया है, इसको आप ना देखें, ठीक है। अब ये जो, जो लोग हमारा कोर्स सब्सक्राइब करेंगे, जाहिर है कि उनको हम तीन बुक, तीन ई बुक भेजेंगे और एक हार्ड कॉपी भी भेजेंगे। हार्ड कॉपी जो होगी वो इन तीनों वॉल्यूम का कॉम्बिनेशन भी होगी। ये मेरी बुक है कॉर्पोरेट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग, करेक्ट। ये कॉर्पोरेट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग, इसके अंदर चार सेक्शंस है। बल्कि कई बच्चे पूछते हैं सर कितनी बुक भेजेंगे, कुछ भेजेंगे, तो अलग-अलग कर करके भेजने की बजाय ये बुक जो है ये commercial law house publishers India private limited ने पब्लिश करी है। अमेजन पे भी अवेलेबल है, मेक माई डिलीवरी पे भी अवेलेबल है, दुनिया भर की साइट्स पे ये बुक अवेलेबल है। बहुत ही अच्छी किताब, मैं ये अब मेरी बुक है तो मैं नहीं बोलूंगा, लेकिन ये बहुत ही अच्छा मटेरियल और मेहनत से करा गया मटेरियल है। तो इस मटेरियल के अंदर ही मैंने कहा ये सारी चीजें मौजूद है जो मैं आपको बता रहा हूं। तो एक तो हम हार्ड कॉपी आपको भेजते ही हैं जो भी हमारा कोर्स सब्सक्राइब करेंगे। अब मैंने कहा कि जब हम आपके सिलेबस को एनालाइज कर रहे हैं तो अब उसमें से कुछ तो प्रैक्टिकल चैप्टर है। तो हमारा जो पहला वॉल्यूम है पेपर 18 लेटेस्ट एडिशन मैंने लिखा है कॉर्पोरेट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग, ये जो है हम ई बुक के रूप में आपको भेजते हैं और उसके अलावा हार्ड कॉपी भी हम हर स्टूडेंट को देते हैं। अब इसके अंदर मैंने लिखा हुआ है concept dossier plus illustrated question vault, correct. अगर आपको एक सेकंड का टाइम दें, माउस थोड़ा सा इधर उधर फिजिक्स आता है तो प्रॉब्लम होती है।
लीजिए जी, इसमें मैंने लिखा हुआ है concept dossier plus plus illustrated question vault. सबसे डीप पेनिट्रेटिव और वाइडेस्ट कवरेज हमने आपको दी है। अब आप अपने सीनियर से इस बारे में पूछ सकते हैं, लेकिन फिलहाल अभी मेरा इरादा मेन चीज क्वेश्चन इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट की तैयारी से रिलेटेड है। मैंने कहा एक बार सब्जेक्ट को हमने एनालाइज कर लिया तो उसके बाद अब हमको ये देखना होता है कि इसमें से प्रैक्टिकल चैप्टर्स कौन से हैं, और जो हमारा पहला वॉल्यूम होगा वो प्रैक्टिकल चैप्टर से ही रिलेटेड है। अभी मैंने कहा कि प्रैक्टिकल चैप्टर में एक तो बिजनेस कॉम्बिनेशन जो कि हम इंड एएस 103 के हिसाब से करेंगे, लेकिन उसके अंदर मुझे अमालगमेशन नाम का एक चैप्टर भी करना पड़ेगा और इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन नाम का भी चैप्टर करना पड़ेगा। मैं थोड़ा सा यहां पर आपको क्लियर कर दूं, क्योंकि हम अब एनालिसिस, पेनिट्रेटिव एनालिसिस कर रहे हैं, तो मैंने आपको यह भी कहा कि बिजनेस कॉम्बिनेशन से आ, चांसेस कम ही है कि लॉन्ग क्वेश्चंस के आने के इसमें से, लेकिन बहुत सारे इसके अंदर कॉन्सेप्ट हैं, तो कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन यानी कि छोटे क्वेश्चन इसमें से आ सकते हैं। लेकिन देखने में यह आ रहा है कि अमालगमेशन और इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन से पिछले दोनों अटेम्प्ट में लॉन्ग क्वेश्चंस इसमें से आए हुए हैं, तो इन चैप्टर्स को आपने नेग्लेक्ट नहीं करना है, बहुत ध्यान इसका रखना है। कंसोलिडेशन, कंसोलिडेशन मैंने बताया अपने आप में बहुत लॉन्ग फॉर्मेडेबल चैप्टर है और डेफिनेटली इसमें से लॉन्ग क्वेश्चन आना ही आना होता है। जब हम इस चैप्टर को करेंगे इसके साथ साथ हमने इंड एएस 111 भी करना है और इंड एएस 28 भी करना है, ये भी ध्यान रखना है। अब आप बोलोगे सर कोर्स में तो लिखा ही नहीं है इंड एएस 111 एंड 28, ऐसा नहीं है, क्योंकि जब हम इस चैप्टर को करेंगे तो इस चैप्टर को कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से तभी कवर करा जा सकता है अगर हमने इन इंड एएस को भी कराया। और जैसा कि मैंने बताया इंड एएस 111 से रिसेंटली हेल्ड एग्जामिनेशन जो कि दिसंबर 23 का था उसमें से क्वेश्चन भी आए थे। नियर अबाउट हमने इसमें 60 से 70 क्वेश्चन कवर करे हुए हैं और इन क्लास क्वेश्चन हम कराते हैं। उसके अलावा शेयर बेस्ड पेमेंट का जहां तक सवाल है, share based payment Ind AS 102, आपने देखा इंस्टीट्यूट ने इसको इंड एएस के उसमें रखा था, हमने इसको प्रैक्टिकल चैप्टर के दायरे में रखा हुआ है। इसमें से डेफिनेटली एक क्वेश्चन आता है, पिछले दोनों अटेम्प्ट में इसमें से क्वेश्चन था, दोनों अटेम्प्ट में लॉन्ग क्वेश्चन था, तो ये आपको ध्यान रखना है। शेयर बेस्ड पेमेंट पे भी आपको जो है बहुत डीप और इंसाइटफुल स्टडी करनी है। ये तीनों chapter business combination, consolidation, share based payment, उसके अलावा अमालगमेशन और इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन हाईली इंपॉर्टेंट है। और इवन वैल्यूएशन ऑफ गुडविल और वैल्यूएशन ऑफ शेयर्स, हालांकि ये उस हिसाब से उतने लंबे चैप्टर नहीं है और अच्छी बात है कि इन चैप्टर्स के बारे में थोड़ा सा आपने इससे पहले के लेवल पे पढ़ा भी होता है। वैल्यूएशन ऑफ गुडविल और वैल्यूएशन ऑफ शेयर में से मैंने कहा कंबाइन कर करके एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आ रहा है, पिछले दोनों अटेम्प्ट में इसमें से भी क्वेश्चन थे, तो बहुत ही ज्यादा आपने इनको अपने फोकस में रखना है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट की श्रेणी में मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की मैंने कहा कैटेगरी में इंक्लूड होंगे। उसके अलावा एनबीएफसी है, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी, ये एक छोटा चैप्टर है, इसमें आपको ज्यादा ध्यान प्रोविजनिंग से रिलेटेड क्वेश्चंस पर रखना होगा, छोटे क्वेश्चन इसमें से पूछे जा सकते हैं। फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट वैसे तो बहुत अहम टॉपिक है, to be very honest with you.
इसमें Ind AS 109, Ind AS 107 और इंड एएस 32 अप्लाई होते हैं, लेकिन तुम्हारे इंस्टीट्यूट ने सिर्फ फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट दिया हुआ है। तो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट के अंदर <clears throat> जो टॉपिक अभी तक तुमसे पूछे गए थे वो कुछ एमसीक्यूज पूछे गए थे क्लासिफिकेशन से रिलेटेड, लेकिन अभी जो रिसेंटली हेल्ड क्वेश्चन हुआ है उसमें आपसे डेप्ट का कंपाउंड फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा गया था, पूछा गया था, हालांकि कोई बहुत टफ क्वेश्चन नहीं था। उसके अलावा वैल्यू एडेड जो है आने वाले टाइम में मुझे लगता है ये one of the important chapter में से एक चैप्टर होगा। कहने के लिए ये सिंपल चैप्टर लगता है, लेकिन इसके अंदर बहुत टफ क्वेश्चंस भी इंक्लूडेड हैं। उसके अलावा economic value added and market value added, ये छोटे छोटे चैप्टर हैं, लेकिन इसमें से भी स्ट्रॉन्ग क्वेश्चन एग्जामिनेशन में आ रहे हैं। मैंने अभी कहा कि इस साल भी वैल्यू एडेड में से क्वेश्चन था और इससे पिछला जो अटेम्प्ट था उसमें मार्केट वैल्यू एडेड से क्वेश्चन था। आपने नेग्लेक्ट कुछ नहीं करना है। बहुत से बच्चे ये कहते हैं सर कौन सा चैप्टर है जो हम छोड़ सकते हैं। अगर आपने इस फीलिंग के साथ करना है प्रोफेशनल लेवल का कोर्स, तो I am very doubtful कि this is the way round to achieve your target. ऐसा नहीं हो सकता। आपने डीप स्टडी करनी है, पेनिट्रेटिव स्टडी करनी है, इंसाइटफुल स्टडी करनी है। और खासतौर से जो आपका पहला क्वेश्चन है जो कि थर्टी मार्क्स जिसमें लुटे लुटाए हैं, पंद्रह एमसीक्यूज पूछे जाते हैं, दो मार्क का एक एमसीक्यू है और डेफिनेटली आप उसको थर्टी मार्क्स बड़े आसानी से कवर कर सकते हैं, प्रोवाइडेड आपने जो है वो थॉरो स्टडी करी हो। तो ये तो हमारी ई बुक का पहला पार्ट है, volume one, corporate financial reporting, जिसके अंदर मैंने कहा concept dossier plus illustrated question vault है। उसके अलावा फिर हम आपके इस पूरे सिलेबस को एक तो हमने प्रैक्टिकल पार्ट में डिवाइड करा, उसके बाद फिर हम इसको थ्योरेटिकल पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं और ये हमारी ई बुक दूसरी होगी जिसका कि वॉल्यूम टू है। मैंने कहा इसके अलावा हम आपको हार्ड कॉपी भी भेजते हैं, हार्ड कॉपी में ये तीनों वॉल्यूम कंबाइन होंगे। Is it clear to you? तो अब इसके अंदर मैंने अब आपको बताई दिया है जो थ्योरेटिकल टॉपिक जो मैंने बताया था, four P bottom line, sustainability reporting, business responsibility, integrated reporting, CSR जिसको हम बोलते हैं, corporate social reporting, environmental social governance और उसके बाद ह्यूमन रिसोर्स रिपोर्टिंग, फिर XBRL, quarterly earning call management और गवर्नमेंट अकाउंटिंग। यानी कि मैंने सारे थ्योरेटिकल चैप्टर कोलैबोरेट कर दिए और जो इंस्टीट्यूट ने इसके अंदर जो चैप्टर इंक्लूड करे थे इकोनॉमिक वैल्यू एडेड और वैल्यू एडेड, वो मैंने प्रैक्टिकल चैप्टर की कैटेगरी में ले आया। तो ये आपके थ्योरेटिकल चैप्टर हैं। कुछ लम्हा पहले मैंने आपसे कहा कि थ्योरेटिकल चैप्टर ये नाम के लिए बहुत ज्यादा है। मैंने कहा इंस्टीट्यूट ने हार्डली हाफ या एक पेज डिवोट करा है, हालांकि गवर्नमेंट अकाउंटिंग कहने के लिए थोड़ा सा लंबा चैप्टर है। जब आप थ्योरेटिकल चैप्टर पढ़ेंगे तो ध्यान ये देना है, इसको आपने बहुत कॉम्प्रिहेंसिवली करना है गवर्नमेंट अकाउंटिंग को, और उसके अलावा सीएसआर को, और उसके अलावा एक्सबीआरएल को। ये जो हैं बहुत इंपॉर्टेंट अहम थ्योरेटिकल चैप्टर्स हैं, क्योंकि इसमें एक से ज्यादा एमसीक्यूज आपको पूछे गए हैं। अच्छी बात यह है कि थ्योरेटिकल चैप्टर्स में से जनरली आपसे एमसीक्यूज ही पूछे जा रहे हैं, लेकिन जो बाकी चैप्टर्स है मैंने कहा वो हार्डली फोर फाइव मिनट से ज्यादा के नहीं है। ऑनेस्टली स्पीकिंग, बेसिकली इंस्टीट्यूट का पर्पस लगता है कि वो इन टर्म से आपको वाकिफ कराना चाह रहे हैं कि लेटेस्ट डेवलपमेंट क्या है। ये अच्छी बात है and institute need to be complimented for that. तो ये थ्योरेटिकल चैप्टर हैं जो आपने इसके करने होंगे। Is it clear to you? ये हमारा दूसरा वॉल्यूम है। उसके अलावा अब जो हमारा सबसे अहम वॉल्यूम है वो थर्ड जो हमारी ई बुक आपके पास आएगी वॉल्यूम थ्री इंड एएस से रिलेटेड इसमें ताल्लुक है। मैंने इसमें आगे लिखा भी है concept dossier plus illustrated question vault. Vault कहते हैं बेसिकली बैंक को ही मान लो आप, एक तरीके से क्वेश्चन बैंक कह लो आप। जितना डीप इंड एएस हम लोगों ने कवर करा है, मुझे डाउट है इतना कोई इंड एएस कवर करता है, करेक्ट। अब जब रिसेंटली हेल्ड एग्जामिनेशन हुआ, जिन बच्चों ने हमारा कोर्स लिया हुआ था, पहले वो बोल रहे थे सर आपने इंड एएस में बहुत ज्यादा दिया हुआ है, बहुत ज्यादा केस स्टडीज हैं, और अब वही बच्चे जो हैं बड़े मैसेजेस दे रहे हैं सर इंड एएस से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन थे we were able to do it so easily. उसका रीजन यही था कि हमने large number of studies, large number of case studies में कराई थी। अब इंड एएस हैं, जैसे इससे पहले आपके अकाउंटिंग स्टैंडर्ड हुआ करते थे, ऐसे ही अब इंड एएस हैं। तो इंड एएस जो है ट्वेल्व इंड एएस हैं, लेकिन ट्वेल्व में से मैंने शेयर बेस्ड पेमेंट को जो है वो प्रैक्टिकल चैप्टर की स्टडी में मैं ले आया। अब बचे हुए जो स्टैंडर्ड हैं, एक तो है इंड एएस एट जिसका ताल्लुक accounting policy, changes in accounting estimates and error से होता है, करेक्ट। ये कुछ कुछ आपका वैसे ही है जो इससे पहले आपने ए एस फाइव पढ़ा हुआ था। Is it clear to you? इससे पहले के लेवल पे। फिर उसके बाद जो इनकम टैक्स है इंड एएस ट्वेल्व, अगर आपने इससे पहले के लेवल पे ए एस ट्वेंटी टू आपको याद होगा, अगर आपने पढ़ा है तो काफी हद तक ये स्टैंडर्ड उससे मिलता तो है, लेकिन फर्क क्या है कि दोनों ही सिचुएशन में एब्सोल्यूट सिमिलरिटी नहीं है, क्योंकि ए एस ट्वेंटी टू में जब हम डेफर्ड टैक्स या एसेट कंप्यूट करते थे तो हम इनकम अप्रोच को, इनकम अप्रोच को फॉलो करते थे, जबकि इस लेवल पे इंड एएस ट्वेल्व को जब हम करेंगे तो उसमें हमें बैलेंस शीट अप्रोच को फॉलो करना पड़ता है। Property plant and equipment Ind AS sixteen से इसका ताल्लुक है, और इससे पहले के लेवल पे जो आपने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड ए एस टेन करा है, ऑनेस्टली स्पीकिंग ए एस टेन जिस उसका भी title property plant and equipment था, ये स्टैंडर्ड इंड एएस सिक्सटीन और ए एस टेन एब्सोल्युटली सेम है। अब आपके कोर्स में अकाउंटिंग स्टैंडर्ड तो नहीं है, लेकिन मैं वैसे आपको बता रहा हूं कि अगर आपने इससे पहले के लेवल पे ए एस टेन करा है तो इस स्टैंडर्ड को समझने में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएंगी। उसके अलावा एक स्टैंडर्ड है इंड एएस हंड्रेड एंड सिक्सटीन। अब इससे पहले के लेवल पे आपने ए एस नाइनटीन का स्टैंडर्ड करा था, याद है आपको, वो भी लीजेस से डील करता था। अब मैं यहां पर एक चीज बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट आपको बताता हूं। हालांकि आपके लेवल पे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड नहीं है, इंडियन अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, फिर भी मैं अपने पूरे एक्सपीरियंस से आपको यह कहूंगा कि स्टिल आप ए एस नाइनटीन को जरूर कर लेना, हालांकि वो आपके कोर्स का पार्ट नहीं है, क्योंकि एग्जामिनेशन में कहने के लिए तो लीजेस से क्वेश्चन आ रहे हैं, दरअसल वो लीजेस से नहीं है, वो दरअसल ए एस नाइनटीन से क्वेश्चन आए, चाहे वो ट्वेंटी थ्री में क्वेश्चन आया, जून ट्वेंटी थ्री में, या क्या बोलते हैं ट्वेंटी फोर में, वो जो क्वेश्चन था उसका जो कलर और कॉन्टोर था वो ए एस नाइनटीन से ज्यादा रिलेटेड था बजाय इंड एएस हंड्रेड एंड सिक्सटीन से। तो ध्यान ये रखना है, मेरी आपको ये पर्सनल एडवाइस होगी कि बावजूद इसके कि ये स्टैंडर्ड आपके कोर्स का पार्ट नहीं है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आपके कोर्स के पार्ट नहीं है, स्टिल अगर आपको मौका मिलता है, वैसे भी वीडियोस हमारे अवेलेबल है यूट्यूब पे, आप वहां से भी इसकी तैयारी कर सकते हैं। और वैसे हम जब आपको कोर्स, जो बच्चे हमारा कोर्स सब्सक्राइब करते हैं तो हम उनको ये स्टैंडर्ड भी भेज देते हैं।
फिर उसके अलावा effects of changes in foreign exchange rate से इससे पहले के लेवल पे आपने ए एस इलेवन करा हुआ था और एग्जामिनेशन में जो क्वेश्चन आ रहा है ऑनेस्टली स्पीकिंग इंड एस ट्वेंटी वन से क्वेश्चन भी आया है, लेकिन लॉजिकली वो कहने के लिए इंड एस ट्वेंटी वन से था, मोर और लेस वो जो क्वेश्चन था ए एस इलेवन से रिलेटेड था, करेक्ट। इसी तरीके से बोरोइंग कॉस्ट है, इससे पहले के लेवल पे अगर आपने ए एस सिक्सटीन करा है तो बोरोइंग कॉस्ट को समझने में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इसी तरीके से impairment of asset, impairment of asset इससे पहले के लेवल पे अगर आपने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 28 करा हुआ है जिसका ताल्लुक इंपेयरमेंट से है, तो you can easily manage this particular Ind AS. इसी तरह से इंटेंजिबल एसेट, मैं इसलिए ये कह रहा हूं क्योंकि अगर आपने इससे पहले के लेवल पे ये एएस करे हुए हैं तो आपको इन इंड एएस को समझने में बेहद आसानी होगी, क्योंकि मोर और लेस जो मैं बता रहा हूं वो बिल्कुल सेम है जैसे अगर आपने एएस ट्वेंटी एट करा है तो आप देखेंगे impairment of asset more और लेस उसकी तरह ही है। इंटेंजिबल एसेट, अगर इससे पहले के लेवल पे आपने ए एस ट्वेंटी सिक्स करा है तो ये उससे रिलेट करता है। उसके बाद है ऑपरेटिंग सेगमेंट इंड एएस 108, इससे पहले के लेवल पे अगर आपने ए एस सेवनटीन करा है तो ये उससे रिलेट करता है। फिर है फेयर वैल्यू मेजरमेंट, ये completely theoretical sort of standard है और बड़ा अहम स्टैंडर्ड है। जब आप प्रैक्टिकल लाइफ में एज ए प्रोफेशनल आएंगे तब आपको इस स्टैंडर्ड की बहुत जरूरत एहसास होगा। हालांकि इस लेवल में अभी तक दोनों जो अटेम्प्ट थे उसमें फेयर वैल्यू मेजरमेंट से रिलेटेड कोई क्वेश्चन नजर नहीं आया, ना एमसीक्यू नजर आया और ना वैसे कोई। तो अभी जब हमने इन दोनों पेपर्स को देखा तो ऐसा लगता है जो इंस्टीट्यूट है उसका बेसिक मकसद फिलहाल अभी आपको, आपको ज्यादा तंग करना नहीं है। फिलहाल वो अभी आपसे एमसीक्यू रिलेटेड बेस्ड क्वेश्चन इसमें से पूछ रहे हैं, लेकिन बहुत सारे क्वेश्चंस पूछ रहे हैं, करेक्ट। तो ये चीज का ध्यान रखना, जब आप स्टडी करते हैं तो आपके दिमाग में ये चीज होनी चाहिए कि इसमें से किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन इसमें से पूछे जा रहे हैं, यानी कि केस स्टडी दी हुई है और उससे उसके नीचे रिलेटेड ऑप्शंस आपको दिए होंगे, करेक्ट ऑप्शंस को आपने मार्क करना होगा। तो ये जो है इंड एएस से रिलेटेड है। फिर इसमें एक स्टैंडर्ड है revenue from contracts with customer. अब मुझे इस लेवल पे ये नहीं कहना चाहिए कि इसमें से कौन सा सबसे इंपॉर्टेंट है और कौन सा सबसे इंपॉर्टेंट नहीं है, करेक्ट। ये कहना थोड़ा सा इस लेवल पे ठीक नहीं लगता क्योंकि जो तुम्हारे क्वेश्चंस आए थे अभी तक जो क्वेश्चन आए हैं फिलहाल तकरीबन तकरीबन सारी स्टैंडर्ड को कवर करा है, लेकिन इंड एएस 113 से फिलहाल अभी तक क्वेश्चन नहीं पूछा गया है और इंड एएस 8 से भी रिलेटेड उस हिसाब से एक छोटा सा क्वेश्चन पूछा गया था चेंजेस इन पॉलिसी को लेकर के, अदरवाइज कोई वैसा क्वेश्चन नहीं पूछा गया। लेकिन जो अब मैं मुझे यूं कहना चाहिए अभी तक जो क्वेश्चन पूछे गए हैं ज्यादा क्वेश्चन वो revenue from contracts with customer से पूछे गए हैं। अब इससे पहले के लेवल पे आपने ए एस नाइन करा था, लेकिन इस स्टैंडर्ड का कोई ताल्लुक नहीं है ए एस नाइन से, ध्यान ये रखना है। लेकिन जिनका ताल्लुक था उसके बारे में मैंने बताया। बताने के पीछे रीजन ये भी होता है, एक अच्छे प्रोफेशनल स्टूडेंट की हमेशा ये कोशिश होती है कि उसका बैकग्राउंड बहुत स्ट्रांग हो ताकि वो प्रेजेंट चीज को बहुत अच्छी तरीके से समझ सके। Is it clear to you और नॉट? देखो आप फाइनल लेवल पे आ गए हैं, अच्छी मेहनत कर लेंगे, अच्छे परफॉर्मेंस आ जाएंगे तो आपका फिर फ्यूचर भी बहुत अच्छा होगा, इसमें मुझे बताने की जरूरत नहीं है। अब हम आते हैं अपने कोर्स से रिलेटेड भी कुछ बातें करनी पड़ती हैं।
अगर आप में से कोई हमारा कोर्स लेता है, पहले तो मैं थोड़ा सा यहाँ पर लूँ, तो जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि हमारे सेपरेट वर्जन के कोर्सेज आते हैं, करेक्ट? सेपरेट वर्जन हमारे कोर्सेज हैं, यानी कि अगर आप में से किसी को इंग्लिश में ही पढ़ना है, यानी कि कई बच्चे जो खासतौर से सदर्न रीजन के होते हैं या ईस्टर्न रीजन के होते हैं या फिर जो ज्यादा इंग्लिश में कंफर्टेबिलिटी महसूस करते हैं, तो उनके लिए तो हमारा इंग्लिश वर्जन का कोर्स है जिसका कि कोड नाम हमने सुप्रीम दिया हुआ है। और जो हमारा हिंदी वर्जन का कोर्स है, हालाँकि हिंदी वर्जन का कोर्स हालाँकि कहने के लिए हिंदी है, इसमें हम मिक्स लैंग्वेज यूज करते हैं, हिंदी भी बोलते हैं इंग्लिश भी बोलते हैं, इसका नाम हमने जहीन रखा हुआ है। तो सीएफआर फाइनल में चाहे आप हमारा इंग्लिश वर्जन कोर्स खरीदें चाहे हिंदी वर्जन कोर्स खरीदें, करेक्ट, जिसको जिसमें कंफर्टेबिलिटी रहती है वो कोर्स खरीद सकता है। और ड्यूरेशन जो है, चाहे वो हिंदी वर्जन हो या इंग्लिश वर्जन हो, ड्यूरेशन जो होगी, देखो 190 से 200 आवर्स तो पहले हम कोर्स कवर करेंगे, उसके अलावा फिर नेक्स्ट 25, नेक्स्ट 25 आवर्स जो होंगे वो पास्ट पेपर कवरेज की होगी, यानी कि पास्ट में जो अब न्यू सिलेबस से रिलेटेड तो अभी दो ही अटेम्प्ट के क्वेश्चन आए हैं, तो आप बोलोगे सर सिर्फ दो अटेम्प्ट के पेपर के लिए 25 आवर्स नहीं, जब हम पास्ट अटेम्प्ट की बात कर रहे हैं तो पास्ट अटेम्प्ट के भले ही हम क्वेश्चन करें लेकिन उनको नए सिलेबस के पैरामीटर्स के हिसाब से करेंगे। पॉइंट यहाँ पर यह है। और इसमें हम कुछ मॉडल क्वेश्चन पेपर्स भी करेंगे और उसके अलावा नेक्स्ट 25 आवर्स हैं रिविजनरी एंड एमसीक्यू सेशन के। आपने नोट करा होगा, जिनमें से आप बच्चों को पता है खास तौर से कि अभी जो पास्ट पेपर हुए थे, चाहे वो ओल्ड सिलेबस के या न्यू सिलेबस के, उसके सॉल्यूशन सिर्फ और सिर्फ हम नहीं दिए थे, बल्कि मैंने ही दिए थे और किसी भी फैकल्टी ने इसके सॉल्यूशन नहीं दिए थे। तो इस चीज का ध्यान रखें। तो we take care of this particular fact. कुल मिलाकर के कोर्स 250 आवर्स का हो जाएगा। हालाँकि 100 से 200 आवर्स फर्स्ट फेज, देखो हमारे कोर्स का जो सबसे यूनिक फीचर है, हम इसको 3 फेज में दे रहे हैं। पहला जो है, मैंने कहा कोर्स की कवरेज होगी 190 से 200 आवर्स, फिर नेक्स्ट 25 आवर्स जो होगी पास्ट पेपर की कवरेज होगी या कुछ मॉडल पेपर्स की कवरेज होगी, और नेक्स्ट 25 आवर्स जो होगा वो रिविजनरी सेशन और एमसीक्यू सेशन से रिलेटेड होगा। Is it clear to you? तो यही जो फीचर्स हैं ये दोनों के लिए हैं, सेम चीजें हैं फीचर्स, करेक्ट, चाहे हिंदी वर्जन कोर्स लें चाहे इंग्लिश वर्जन कोर्स लें। तो अब मैं आता हूं थोड़ा सा इस पॉइंट पर। तो मैंने जैसा कि कहा कि जो हमारा कोर्स है उसकी जो सबसे अहम बात है वो है थ्री फेज कवरेज। जैसा मैंने कहा पहले तो कवरेज ऑफ मॉड्यूल, मॉड्यूल के कवरेज का मतलब है जो हमने आपको ये तीन बुक्स भेजनी है, और जब हम अपनी ये तीन बुक्स आपकी भेजेंगे तो ऑफकोर्स आपका मॉड्यूल ऑटोमेटिकली उसमें कवर हो जाएगा। मॉड्यूल का छोटे से छोटा बड़े से बड़ा क्वेश्चन उसमें इंक्लूड है, इसलिए आपको अलग से किसी भी मटेरियल को करने की जरूरत नहीं है। You, you can trust upon me. उसके अलावा पास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर्स, ये दूसरा फेज होगा, और तीसरा होगा रिविजनरी सेशन। तीन फेज में हमने कोर्स को कवर करना है। और अब ज्यादा बातें मुझे बोलने की जरूरत नहीं है, मोस्टली सभी लोग लिखते हैं, जैसे systematic sequence and well framed module. और मॉड्यूल को बनाने में बेटा हमने बहुत मेहनत करी है। आपको मालूम है जब आप एक एस्टेब्लिश्ड पब्लिशर से अपनी बुक पब्लिश करते हैं तो पब्लिशर यूँ ही आपकी बुक पब्लिश नहीं करता।
करेक्ट। तो ये वही पब्लिशर हैं जो गिरीश आहूजा की बुक भी पब्लिश करते हैं, तो उन्होंने ही हमारी बुक पब्लिश करी है, तो उसके पीछे कुछ रीजन होगा, तो बनाने के लिए कुछ मेहनत करनी पड़ती है। और उसके अलावा potent, penetrative and exam oriented coverage है, correct. Latest updated and well research study material है और performance assessment and rehearsal test series भी हम करते हैं। तो इस चीज का आपने ध्यान रखना है। कई बच्चे फिर क्वेश्चन पूछ लेते हैं, do we need to institute module also? Answer तो होना चाहिए यस, मॉड्यूल जरूर करना चाहिए जो आपके इंस्टीट्यूट का है, लेकिन अगर आपके पास कोई ऐसा मटेरियल है जिसमें कि मॉड्यूल की सारी चीजें कवर है तो फिर आप उसको ना भी करें तो कोई प्रॉब्लम की बात नहीं। जैसे कि हम मैंने पहले ही कहा, जो हमने मटेरियल दिया हुआ है इसमें मॉड्यूल का एक एक पहलू हमने कवरेज करा हुआ है। उसके अलावा हमने बहुत सारी चीजें उसमें डाली हुई हैं। आपने देखा कि तीन वॉल्यूम्स में क्या बोलते हैं कंप्लीट स्टडी मटेरियल हम आपको दे रहे हैं। उसके अलावा एक और मॉड्यूल आपके पास आएगा चार मॉड्यूल में, एक हमने और बना दिया है एमसीक्यू मॉड्यूल, करेक्ट। तो चार मॉड्यूल में आपके पास क्वेश्चन आएगा। हाउ टू रिवाइज कई बार बच्चे पूछते हैं। वैसे तो आप क्या रिवाइज करेंगे, हम ही रिवाइज करेंगे, लेकिन आप अपनी तरफ से कम से कम इतना एफर्ट कर लेना कि पास टू अटेम्प्ट के पेपर्स करना और दो मॉक, मॉक टेस्ट पेपर। अब बहुत से बच्चों की एक आदत मैंने क्या देखी, बेटे ध्यान ये रखना है जो आपका प्रेजेंट इस समय सिचुएशन है उसको देखते हुए आप पिछले दो अटेम्प्ट से ज्यादा के पेपर मत करना, otherwise you will get confused, correct. Two mock test paper of the institute भी आपने करने होंगे जो रिसेंटली इंस्टीट्यूट जो है अपलोड करता है एग्जामिनेशन से एक दो महीने पहले, नंबर वन। उसके अलावा फिर जो यूट्यूब पे हमारी रिविजनरी सीरीज चलती रहेगी, पास पेपर सीरीज चलती रहेगी, and we will keep in touch with you as we did, correct. तो जैसा कि हमने हमेशा करा है वो वही चीज हम इस बार भी करेंगे, तो उसकी आपको बिल्कुल चिंता करने की जरूरत नहीं। सिर्फ बच्चे कई बार पूछते हैं व्हाट अबाउट डाउट्स, ये मेरी एश्योरेंस है। अब मुझे कहते हुए अच्छा तो नहीं लगता, but I have got largest number of CFR student, क्योंकि मेरा इंग्लिश वर्जन भी है और हिंदी वर्जन भी है, combinedly I have got the largest number of students in India as far as CFR is concern. उसके बावजूद भी मेरे पास hardly, you believe it और नॉट, हार्डली एक या दो पूरे सात पूरे सिक्स मंथ्स में हार्डली एक या दो क्वेरीज आती हैं, और वो भी बेसिकली कंटेंट इश्यू से रिलेटेड नहीं आती। खैर एनीवे, यानी कि हमने कोर्स इस तरह से डेवलप करा हुआ, I can assure you that never ever at any particular point of time आपको किसी भी तरीके की किसी तरह की कोई डिफिकल्टी या दिक्कत आएँगी। एनीवे, ये है माध्यम है जिससे आप हमसे जुड़ सकते हैं। वैसे तो आपके लेवल पे ऐसी कोई अमेंडमेंट वगैरह आती नहीं है, अगर आएगी तो उस सबसे पहले आपने क्या करना है कि इन दोनों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, sanjay welkins और CMA Virtual Planet, दोनों मेरी चैनल से, इसलिए घबराने की बात नहीं है। और करेक्ट, और ये मेरा टेलीग्राम चैनल है। और कई बच्चे क्वेश्चन पूछते रहते हैं, एक अलग से भी क्वेश्चन पूछ लेते हैं, सर हाउ टू प्रिपेयर। अभी मैंने कहा कि एमसीक्यू का हमने सेगमेंट ही अलग बनाया हुआ है। जिन लोगों ने हमारा कोर्स खरीदा था उनको मालूम है, ये बुक में देखो, ये मैंने कहा ये जो बुक है इसमें फोर सेगमेंट्स हैं, करेक्ट। प्रैक्टिकल चैप्टर्स भी हैं, इसमें थ्योरेटिकल अलग सेक्शन है, डिवीजन टू जिसको हमने बोला है, डिवीजन थ्री में इंड एस है, और डिवीजन फोर में आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस, ये लास्ट में ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस, पता नहीं आपके स्क्रीन पे आ पा रहे कि नहीं आ पा रहे। तो ये जो है बुक इस तरीके से बनाई गई है। और बाकी ई बुक से मैंने कहा हमने आपको भेजनी भेजनी होती है, और हार्ड बुक भी हम जरूर भेजेंगे।
तो ये कुछ कोर्स से रिलेटेड चर्चा थी और ये मैंने आपको कोर्स की ड्यूरेशन वगैरह के बारे में बताई। जो आप में से फाइनल लेवल के स्टूडेंट हैं, इंग्लिश वर्जन का कोर्स खरीदें या हिंदी वर्जन का कोर्स खरीदें, जो भी जिसमें भी आपको आसानी और सहूलियत महसूस होती है उस कोर्स को आप जाएं। उसके अलावा अब अगला पॉइंट ये भी आता है, कई बच्चों के मैसेजेस ये आ रहे थे, सर थोड़ा सा कंफ्यूजन होती है, आपके कोर्स कई जगह पर हम देखते हैं और ये साइट्स कई जगह आपकी फोटोग्राफ लगा के रहती हैं तो हमें पता नहीं रहता। अब मैं यहाँ पर सब बच्चों को एक एडवाइस करना चाहता हूँ। देखें, we are responsible only if you are going to buy the course from our site only, ये ध्यान रखना है, क्योंकि जो थ्री फेज कोर्स है और लेटेस्ट अपडेटेड मटेरियल है ये सिर्फ और सिर्फ हमारी साइट आपको देगी। वैसे तो साइट का हमारा नाम है W W sanjaywelkins official dot com, correct, लेकिन अभी उसमें से थोड़ा सा आजकल पिछले कुछ दिनों प्रॉब्लम चल रही थी, एक, एक आध वीक में वो अभी सॉर्ट आउट हो जाएगी। अब अगर आपने कोर्स खरीदना है तो कोर्स खरीदने के लिए ये हमारा हेल्प डेस्क नंबर है, इसको अच्छी तरह से नोट कर लें। इत्तफाकन कभी ऐसा होता है कि जब आप कॉल करते हैं तो स्टाफ पिकअप नहीं कर पाता, तो आपने कुछ नहीं करना है, सिर्फ WhatsApp में अपनी रिक्वेस्ट छोड़ देनी है कि we are interested in buying the course and this is our number, kindly actually call back, आपके पास कॉल आ जाएगी, करेक्ट। और मैंने कहा क्या बोलते हैं, या फिर आप सीधा इस मेल पर भी कांटेक्ट कर सकते हैं, अपनी रिक्वेस्ट मेल पर भी छोड़ सकते हैं। एक हमारा ऐप है, उस ऐप को भी आप डाउनलोड कर लें तो ये आपके लिए चीजें जो हैं काफी बेहतर साबित होंगी। And I can give you, we are going to give you the best possible coverage of the course. और मुझे अब बताने की जरूरत नहीं है, आप यूट्यूब में जाएंगे, पास्ट सीरीज के अंदर आप कमेंट्स वगैरह पढ़ेंगे तो आपको खुद एहसास हो जाएगा कि हम ऐसा क्यों कह रहे हैं। बाकी मुझे अब आगे बताते हुए अच्छा नहीं लगता, बच्चे ही एक दूसरे से बात करते हैं तो अच्छा लगता है, लेकिन ये कुछ रिव्यूज बच्चों के हैं, आप चाहें तो इनको देख सकते हैं। राहुल कुमार है, लिखते हैं अब बेस्ट टीचर फॉर CFR। इसी तरह से अमित कुमार वर्मा कहते हैं कि what can I say, I am speechless. तो कहने का मतलब इस तरह के ये बच्चों के रिव्यूज वगैरह जो आपके पास पहुंच जाएंगे जब आप कोर्स लेते हैं, तो आप भी इन रिव्यूज वगैरह को पढ़ सकते हैं और ये ऑथेंटिक रिव्यूज हैं, कोई ऐसे नहीं बनाए गए हैं। तो CFR के बारे में मैंने यही चर्चा करनी थी। तो आपने देखा कि अगर हम किसी भी चीज के जो पैरामीटर्स हैं उनको अच्छी तरह से देख लें, परख लें, करेक्ट, उनका, उनको अच्छी तरह से समझ लें, तो काफी चीजें जो है वो हमारे लिए आसान हो जाती हैं। उम्मीद है कि ये सेशन आपको पसंद आया होगा और इस सेशन से कुछ माइलेज एटलीस्ट आपको मिला होगा। तो ठीक है, फिर अब मैं आपसे टाइम आ गया, I should take leave of you. So this was the session, this was the thing which I just wanted to discuss with each one of you. Okay then, so take leave of you and have a good night now, क्योंकि ऑलरेडी अब शाम काफी गहरी यहां पर हो चुकी है। It's fine then.